Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 62 for class 9th social science की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए 10th of January 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों उसमें हम जो हमारा चैप्टर है क्लाइमेट उसी को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए, आज की worksheet में हम सीजन्स के बारे में पढ़ेंगे। सीजन यानी ऋतुएं, ठीक है। The weather condition greatly change from one season to the other. जो वेदर कंडीशंस होती हैं जब एक सीज़न से दूसरा सीज़न आता है, जैसे गर्मी से सर्दी आई, सर्दी से गर्मी आती है, तो उसमें कुछ चेंजेस होती हैं। And these changes are particularly noticeable in the interior part of the country. और ये जो चेंजेस हैं ये मोस्टली जो इंटीरियर पार्ट है कंट्री के उसमें ज़्यादा जो है नोटिसेबल होते हैं। Four main season can be identified in India. India में मेनली जो है चार मेन सीजन है और वो कौन से हैं? The hot weather season, the cold weather season यानी सर्दी की ऋतु होती है, the hot weather season गर्मी की ऋतु होती है, and the advancing monsoon. Advancing monsoon का मतलब क्या होता है? जब मानसून आती है तो मानसून आती है तो कौन सा सीजन लेकर आती है? रेनी सीजन यानी वर्षा ऋतु लेकर आती है। And the retreating monsoon with some regional variation, ठीक है, और कुछ वेरिएशंस के साथ जो है मानसून का क्या होता है, रिट्रीटिंग होता है यानी रिटर्निंग होता है जब मानसून वापस आती है, यानी वो सीजन कौन सा होता है? ऑटम सीजन होता है, ठीक है। तो मेन जो है ये चार सीजन रहेंगे। इस worksheet में हम कोल्ड वेदर सीज़न यानी विंटर सीज़न के बारे में कंप्लीट पढ़ेंगे कि विंटर सीज़न में कौन कौन से जो है कैरेक्टरिस्टिक्स रहती हैं, ठीक है। So it begin from mid November in northern India and stay till February. जो इसमें होता है ना कि ये जो है मिड नवंबर में स्टार्ट होता है नॉर्दर्न इंडिया में एंड स्टे टिल फेब्रवरी तक रहता है। जैसे अभी ठंड चल रही है, अभी ठंड का जो मौसम है वो मिड नवंबर स्टार्ट हो गया था और एंड फरवरी तक लगभग जो है ये रहेगा। December and January are the coldest month in the northern part of India. दिसंबर और जनवरी जो है वो सबसे कोल्डेस्ट मंथ है नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के, ठीक है। In the northern plains the temperature ranges between 10 degree Celsius and 15 degree Celsius. और जो टेम्परेचर है वो जो वेरी करता है that is 10 degree Celsius and 15 degree Celsius. Clear है? तो कि इसके बीच में लगभग रहता है 10 से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में। Days are warm and nights are cold. Days जो हैं वो कैसे होते हैं? गर्म होते हैं और रातें बहुत ज़्यादा ठंडी होती हैं। Frost is common in the north and higher slope of the Himalayan experience snowfall. और जो आप कह सकते हो कि फ्रॉस्ट है, फ्रॉस्ट यानी जो पाला पड़ता है बिल्कुल, ठीक है, वो जो है नॉर्दर्न रीजन में कॉमन है, नॉर्थ साइड। और हिमालय में क्या होता है, हिमालयन साइड जो है कश्मीर है, उस एरिया में क्या होता है, स्नोफॉल होता है श्रीनगर साइड, ठीक है।
During this season the north east trade wind prevail over the country. और इस सीज़न में जो नॉर्थ ईस्ट ट्रेड है, ठीक है, जो ट्रेड वेव्स होती हैं वो इस सीज़न में चलती हैं। And they blow from land to sea and hence for most of the country it is dry season. और ये जो है लैंड टू सी होती हैं। एक्चुअली क्या होता है ना कि सर्दियों में लैंड के ऊपर क्या होता है, हाई प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है और सीज में लो प्रेशर एरिया होता है। और जो वेव्स की आप कह सकते हो कि वेव्स जो होती हैं उनकी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, they travel from high pressure to low pressure. इसीलिए जो विंड्स हैं वो उल्टी जो है इस तरह से चलने लगती हैं, high pressure to low pressure, ठीक है। और इसी के कारण क्या होता है कि कंट्री में, देश के जो अधिकतर भाग है उनमें जो मौसम है वो कैसा रहता है, ड्राई सीजन रहता है। Now in the northern part of the country a feeble high pressure region develop. अब नॉर्दर्न पार्ट में क्या होता है कि एक हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है with light wind moving outward from this area, जिससे जो आप कह सकते हो विंड्स हैं वो इस एरिया से बाहर की तरफ आने लगती हैं। Influenced by the relief these winds blow through the Ganga valley from the west and north east. तो इसमें होता क्या है कि जो ये वेव्स हैं ये जो है वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट से गंगा की तरफ जो है उस तरफ बहने लगती हैं, ठीक है। Winds blow through the Ganga valley, Ganga valley की तरफ बहने लगती हैं from west and north west, north west से और वेस्ट से जो है ये बहने लगती हैं। And these weather normally marked by clear sky, ठीक है। यानी जो वेव्स हैं, देखिए इस तरह से जो वेव्स होती है वो जो है ये गंगा वैली नॉर्दर्न रीजन है, ऊपर जो है सारा माउंटेनियस रीजन होगा और जो वेव्स हैं वो सारी जो है उल्टी इस तरह से जो है वापस फ्लो करने लगती हैं। And the weather is normally marked by clear sky, आसमान बिल्कुल साफ होता है, लो टेम्परेचर होता है एंड लो ह्यूमिडिटी रहती है एंड फीबल, ठीक है, एंड वेरिएबल विंड्स होती हैं, यानी वो चेंजेस उसमें जो वेदर है उसमें आते रहती हैं। एक characteristic feature of the cold weather season over the northern plain is the inflow of cyclonic disturbances from the west and north west. तो इसमें क्या होता है कि एक साइक्लोनिक जो है डिस्टर्बेंस रहती है, ठीक है, over the northern plains and west and north west से। And these low pressure system originate over the Mediterranean Sea and the western Asia and move into India along with the western flow. इसमें क्या होता है ना कि यहाँ पे एक कम प्रेशर वाली आप कह सकते हो कि जो यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी है और एक लो प्रेशर सिस्टम क्रिएट होता है and western Asia and it move and western Asia और जो मेडिटेरेनियन सी है वहाँ पर एक लो प्रेशर सिस्टम क्रिएट होता है and it move into India along with the westerly flow. और ये जो है वेस्टर्ली फ्लो के साथ इंडिया में क्या करती हैं, एक तरह से एंटर करती हैं।
Now although the total amount of winter rainfall locally known as Mahavat, और जो टोटल अमाउंट है रेनफॉल की जो कि विंटर सीजन में होती है उसको हम क्या कहते हैं, महावत कहते हैं। और जो बारिश होती है वो कम होती है। But they are immense importance for the cultivation of rabi crops. लेकिन इस सीज़न में रबी क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं, लाइक वीट है, ग्राम है, तो इनके लिए ये जो महावत है और you can say जो ये जो रेन है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है उनकी अच्छी ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो यानी जो क्रॉप है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है अगर ये थोड़ी सी जो बारिश है ये होती है। क्लियर। अब आपको यहाँ पे बहुत ही आसान से जो है 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, 5 क्वेश्चंस, जिसमें 2 आपके ट्रू फॉल्स रहेंगे and 3 these are the main questions. So इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट है, name the 4 major season of India. India के 4 मेजर सीजन जो है उनके नाम आपको बताने हैं। So mainly 4 season can be recognise in India. Mainly 4 season है, that is winter season, second is summer season, third हम करेंगे monsoon arrival that is rainy season, and fourth is monsoon withdrawal period that is autumn season, ठीक है। तो ये मेन 4 सीजन रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 है, write any 2 features of winter season in India. Winter season के आपको 2 फीचर्स लिखने हैं। फर्स्ट रहेगा days are hot and nights are cold. Nights जो है वो बहुत कोल्ड होती हैं। Winter season start from November and last till February, ठीक है, नवंबर में स्टार्ट हो जाता है एंड टिल फेब्रवरी तक ये रहता है। The temperature decreases from south to north in winter. जब हम साउथ टू नॉर्थ जाते हैं तो विंटर में तो टेम्परेचर जो है वो क्या होता है, डिक्रीज होता है, इसलिए जो नॉर्दर्न रीजन है वहाँ पर ठंड ज़्यादा रहती है। क्वेश्चन नंबर 3 है, why are winters dry season in India. Winters में ड्राई सीजन क्यों होता है in most of India? So in this season the north east trade winds blow in the country, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट ट्रेड जो है वो जो विंड है वो ब्लो करती हैं। It flow from land to sea, और जो विंड है वो लैंड से सी की तरफ जो है फ्लो करती हैं, क्योंकि लैंड पे हाई प्रेशर एरिया हो जाता है और विंड्स जो सी है वहाँ पर लो प्रेशर एरिया होता है। And hence dry season in most part of the country, और इसीलिए मोस्टली पार्ट में जो क्या रहता है, ड्राई सीजन रहता है। Now state whether following statement are true और फॉल्स। ट्रू फॉल्स बताने हैं। So frost is a common phenomena in South India. तो साउथ इंडिया में टेम्परेचर ज़्यादा रहता है तो वहाँ पर फ्रॉस्ट जो है वो एक कॉमन फिनोमिना नहीं है, नॉर्थ में ये एक कॉमन फिनोमिना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, it will be false. And question number 5 is Mahavat is very important for rabi crops. तो हमने अभी worksheet में पढ़ा है महावत यानी जो लेस रेन होती है that is very important for the rabi crops like wheat है, ग्राम है, ठीक है। So it will be true. तो ये आंसर आपका रहेगा ट्रू, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की SST की worksheet. I hope सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। So thanks for watching students. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye, have a nice day.